हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Simsha Boutique में। आज मैं आपको बताऊंगी किन गलतियों की वजह से हमारी सलवार ख़राब हो जाती है। ये मैंने बेल्ट तैयार कर ली है। बेल्ट में जिधर से हम नाड़ा डालते हैं ये हिस्सा है, इसको इस तरह से पकड़ना है बिल्कुल पीछे की साइड को, और ऐसे इस बेल्ट का हाफ करना है। हमारी बेल्ट तैयार होने के बाद यहाँ पे ट्वेंटी फोर है तो हमने ट्वेल्व पर एक निशान लगाना है। ये मैंने एक निशान लगाया है। यहाँ से जिस तरह से हम प्लाजो में हमारा आगे का जो आसन होता है वो छोटा होता है और पीछे का बड़ा होता है, उसी तरह हम सलवार में एक इंच डाउन करेंगे इस तरह से। इससे जो है हमारी सलवार के पौंचे पे जो सलवार गिरती है पौंचे के ऊपर, ऐसे अजीब जैसा लगता है, इससे वो प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है। इस तरह से हम इसको कटिंग करेंगे एक इंच तक। अब जितने पे हम चुनट डालते हैं, मैं आमतौर पर चुनट नौ इंच पे डालती हूँ। यहाँ से हमने चुनट डालना शुरू करना है और जो पलड़ी की सिलाई होती है जिससे हमारी क्रीज खड़ी होती है वो कम से कम साढ़े छः या सात तक आ जानी चाहिए। तो इसके लिए हम चौक से निशान लगा लेंगे कि यहाँ पर हमारी क्रीज आनी चाहिए। ये मैंने अपनी सलवार को पूरा जोड़ लिया है। अब हमने एक हिस्से में जो बैक में हमने करना है उसको पकड़ के पहले ही इसमें दो चुन्नट डाल लेनी है इस तरह से। चुन्नट डालने के बाद इन धागों को काट लेना है और जो हमारी बीच की पलड़ी थी जिसमें हम क्रेज बनाएंगे उसमें इस तरह से हमने सेंटर करना है जैसे हमने किया है सेंटर इसका, और यहाँ पे तिरछी सिलाई लगा देनी है। ये हमारी क्रीज की सिलाई होती है, इसको इसलिए लगाते हैं ताकि जब हम चुन्नट डालें तो इसको कहीं हम ऐसे ना दबा दें और ये सीधी रहेगी तो सलवार की क्रीज बिल्कुल सीधी आएगी। अब मैं आपको बेल्ट अटैच करके बताती हूँ। इस तरह से हमने चुन्नटें डालनी है और जो सिलाई वाली चुन्नट है वो यहाँ आई और इसको थोड़ा बड़ा ही डालना है बाकी चुन्नटों से। और यहाँ पर छः साढ़े छः के बराबर बेल्ट का छः साढ़े छः के बराबर इसको यहाँ पे लगा देना है और फिर बाकी चुन्नटें वैसे ही डाल देनी है। इन आसन से आसन को एकदम अटैच करके मिलाना है, ये आगे पीछे नहीं होना चाहिए। इस तरह से मैंने अपनी बेल्ट अटैच कर ली है। ये मेरी बेल्ट हो चुकी है अटैच इसमें। इस तरह से ये वो चुन्नट है, इससे हमने सिलाई लगा के हमें ध्यान रहता है कि हमारी क्रीज वाली चुन्नट है।
इस तरह से। अब हम आते हैं मोहरी पे। मोहरी को मैंने अटैच कर लिया है बुकरम को अपने सलवार के साथ। अब इसमें हमने इस तरह से ये जो सिलाई होती है हमारी, ये वाली, ये पोंचे वाली, इसको हमने बिल्कुल इस चीज़ का ध्यान भी रखना है कि जब हम सिलाई लगाएँगे मशीन पर तो ये सिलाई इस तरह से टेढ़ी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ऐसे सीधी होनी चाहिए, जिससे कि जब हम अपना पोंचा अटैच करेंगे, लास्ट वाली सिलाई लगाएँगे तो ये बिल्कुल सीधी आएँगी दोनों सिलाइयाँ, ये वाली भी और ये वाली भी। इन दोनों को इस तरह से हम जोड़ेंगे। इससे क्या होता है कि हमारी जो सलवार घूमती है वो घूमती नहीं है। इसको इस तरह से बिल्कुल सीधा करके सिलाई लगानी है, ऐसे, इस तरह से। इसी तरह से हम दोनों पोंचों को अटैच कर लेंगे। इस तरह से मेरे पोंचे बनकर रेडी हो गए हैं। अब मैं आपको बताऊंगी जो इसकी लास्ट सिलाई देते हैं सलवार की, जिसको गिदरी की सिलाई भी बोलते हैं, वो हमने कैसे देनी है और हमारी सलवार ना घूमे उसके लिए हमें किस तरह से दोनों सिलाइयों को आपस में मिलाना है। इस तरह से हमने इन दोनों को अब आपस में मिलाना है। जो ये सिलाइयाँ हैं दोनों पलड़ियों की, इन दोनों को आपस में इस तरह से मिलाना है कि ये दोनों आपस में एक बराबर आए। अब इस तरह से यहाँ पे हम, मेरे पास पहुंचा छः इंच है, तो हमने इसको छः के बाद थोड़ा सा आगे लगाना है ताकि जब हम सीधा करें तो पौंचा पूरा छः बन करके तैयार आ जाए। इसी तरह ऊपर हमने सात पे लगाना है, सात से थोड़ा सा आगे, और इस तरह से हमने इसको सिलाई देनी है। इसके लिए सिलाई देने से पहले हमें यहाँ पर थोड़ा सा इसको पहले अटैच कर लेना है। इस तरह से अटैच करने के बाद हमें आसन की सिलाइयों को देखना है। इनको हमने आपस में एक बराबर मिलाना है। इसके लिए हमें देखना है कि हमारा कपड़ा छोटा बड़ा तो नहीं है, तो हमारा कपड़ा बिल्कुल एक बराबर है। किसी भी एक कपड़े को ज़्यादा खींचना नहीं है और इधर से बिल्कुल ऐसे सीधी सिलाई लानी है इस तरह से। इसी तरह से हम दोनों पोंचों को अटैच कर लेंगे।
इस तरह से मेरी सलवार हो चुकी है कंप्लीट। ये है इसकी सिलाइयाँ। इससे जो है हम प्रेस करेंगे तो आसानी से इस तरह से इसको पकड़ सकेंगे। इस तरह से ये हमारे एक बराबर आ रही है और इसका आसन प्लाजो के आसन की तरह एक छोटा है और एक बड़ा, जिससे कि आगे वाली जो हमारी साइड है वो पहुंचों पर नहीं झुकेगी और इस तरह से आएगा एक इंच कम। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल Simsha Boutique को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय माता दी।